को हेलो दोस्तों पिछले सनिवार को बिहार के वेगुसराय के बरोनी जक्सन पे जो दर्दनाक घटना हुई थी उसमें पॉइंट मेन अमर कुमार की दर्दनाक माउथ हो गई थी आज के इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे कि उच्छे अस्तरिया जो जाँच हुई उसमें किस-किस को दोसी करार दिया गया है उन पे क्या कारवाई हुई है और किस किस पे गाज गिर सकती है इसमें जो senior अधिकारी जांच किये थे उसका क्या update है उसके साथ साथ थोड़ी घटना के बारे में भी जानकारी जो update हुई है वो बताने की कोशिश करूँगा सबसे पहले घटना आपको पता है कि इसमें दधनाग मिरती हो गई थी डी कपलिंग के दारान लोको पीछे आ गई थी पीछे आने के बाद पॉइंट्समें इसमें दब गए थे रेलवे की तरफ से इसकी एक senior level पे जिसमें senior DMO थे senior DE थे उसकी जांच करवाई गई और उसमें क्या आया निकल के वो बताऊंगा तो आपको सबसे पहले बता दू इस घटना में जो पॉइंट्समें थे मोहमद सुलेमान वो तो initial report में ही दोसी सावित हो गए थे उसके साथ साथ अभी जो inquiry हुई है उसमें लोको पाइलेट को भी दोसी करार दिया गया है इसका कोई official report अ तो उनको भी seconds कर दिया गया है अब यह जांच कैसे हुई आपको पता हलाब वाल हुआ उसके पाइलों को देखा गया है देखा गया कि आपको पसे पहले घटन कर दिजल भरने के लिए propri लोको जो व्यकली संटर वंरे कर दू नषो करते हैं लटक यह लटक आ रहा है को यह द्यूंच में पॉइंगंग सुलैमान अनु sudah किया इसारा किया लोको पीछे आए दर्दनाग डब मौथ हुगई ये भी जानने की कोशिस करेंगी कि भाई वो दबे तो दबे ही क्यों रह गए अभी मानों कोई टकराया तो अगर लोकों को बापस ले या जा सकता था उसी समय तो हो सकता था उनके पसलियां तूटती लेकिन उनकी जान बच सकती थी बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया तो इस पे भी थोड़ी चर्चा करेंगे मैंने वीडियो बनाया था उसमें मैंने आपको बताया था पहला बीडियो έχड होगा तो देखना उसमें मैं बताया था जब यह डिटेच हो गया पाबर को काटना था पाबर कट गया आगे चली गई चारहां तो लोको पीछे आई ही क्यों पॉइंट्समेन मुहमद सुलेवान ने कहा था मैंने लोको को आगे लेने के लिए कहा था लोको पैलेट ने पीछे ले लिया अब लोको पैलेट का कहना था उन्होंने पीछे लेने के लिए कहा था सबसे पहले आपको बता दूँ जो पाबर जब कटा न तो आगे थुरा चला गया प्लेटफॉन मार पांच और छे जो है न उसमें आगे से रस्ता है जहांपर पासल का समान भी जाता है बाइक से लोग भी जाते हैं और पैदल मुसांफिर भी जाते ajaung एक प्लेटफॉंब से स्टब भी जाते हैं Pidet promise मेर चार पे वहांपर जीर्पी आर्या प्लेटफॉर्म पे ही आगे की ओड तो उसमें कहा गया कि रास्ता ब्लॉक हो गया था जब यह पाबर कट हुआ उस रास्ते को क्लियर करने के लिए पॉइंट में ने बोला था भाई अब आप ले लो आगे तो लेकिन लोको पाइलट ने पीछे ले लिया अब पीछे लिया अंदाजा ही ने था कितना पीछे लेना था और वह दब गए अब यह सवाल उठ रहा है जब दबे तो फिर आगे ले लेते तो उनकी जांच तो बस सकती थी तो आपको बता दूँ जब लोको पीछे गई तो पीछे जब वह दबे तो दबने के दोरान वह जो कपल था फिर उसको खोणने के लिए फिर से हैंडल उठाने की जुरत थी फिर फुरा पीछे लेते और इतने में वह दबे हुए हैं कराये हैं और तब तक उनकी पसलियां मतलब वह जिस तरह से दर्धनाक मिरती हो गई उनकी जब यह चीज हुआ उसके 5-7 मिनट के बाद लोको पाइलट को देखा गया CCTV में वो उतर के प्लेटफॉर्म की और भाग गए सबसे पहले पीछे लिया जो वो गलत हो गया जो पीछे क्यों लिए जब पावर कट करना था तो पीछे क्यों लिए तुम अगर तुमको पीछे लेना था तो रेलवे के नियम के अनुसार जिधर लोको कि अगर सामने की ओर जा रही है तो आगे वाला के यूज होगा अगर पीछे करना है तो फिर से लोको पैलेट को इस कैब से दूसरे कैम में जाना है और फिर लोको को पीछे लेना है तो यह रेलवे का नियम है जो सक्त है अब इस अधार पे लोको पैलेट को सस्पेंड किय आपने अगर पीछे किया लोको को तो आप पीछे वाले कैब में क्यों नहीं गए आगे ही बैठे बैठे क्यों पीछे कर दिया लोको पाइलेट हो गए सस्पेंड सस्पेंड में इनको आधी सेलरी मिलेगी लेकिन इनकी नौकरी भी जा सकती है आगे अभी कुछ नहीं कहा जा सकता है इसमें जो इस्टेशन के अधिक्चक थे उनसे पूछ ताच की गई आपके जब पॉइंट में ये डीकपल करने गए थे उनके पास फ्लैक क्यों नहीं था हाथ से क्यों इसारा कर रहे थे हाथ से क्या इसारा किया था इसी इसारे की बज़े से इसकी जान चली गई दूसरी चीज आपके कोई सुपरवाइजर लेवल क कि वहाँ पे ऑफिसर क्यों नहीं थे जो सुपरवीजन करते कपल डीकपल जब हो रही है तो कोई क्यों नहीं थे इस पे चर्चा हुई जो हमारे पास ये स्टाप नहीं था तो वहाँ बगल में ही इस स्टेशन है जहां पे पांच-पांच स्टेशन मास्टर एक संटिंग म की तरफ से पीछे लेने के लिए लोकों से आप उतर के भागे क्यों तो उन्होंने बोला पबलिक मुवमेंट बन सकता था मैं अपनी जान बचाने के लिए वहां से भागा ये लोको पैलेट का भियान ले गया उसके बाद इसका सीन को रीक्रिएट किया गया जो आप जब पीछे लिए तो कपल कैसे हो गई स्पीड क्या थी इसका जो नियम है धाई से तीन क्या स्पीड होना चाहिए कपल के एकदम स्लो में आएगी और ये टैच हो जाएगी तो वह स्पीड क्या था आदमी की जगह जो लकरी का गुठका होता है जिसमें वील में पार्किंग के टाइम पर लगाते हैं उसको वहां पर लगाया गया बफर में और टेस्ट किया गया कि यह रहते हुए क्या हमारी लोको एटैच हो जाएगी आगे से किया गया पीछे से अनुमान कितना था मतलब ताकि यह तो घटना हो गई अब इसमें आगे क्या प्रिकॉशन लिया जा स सारी चीज करने के लिए क्या क्या प्रिकॉशन रखा जा सकता है आप लोग क्या करिए इसमें जो लोको इंस्पेक्टर उनसे बातचीत की गई है आपके जो संटर लोको पाइलट थे उनका काउंसलिंग कैसा था उनकी ट्रेनिंग कैसी थी वो क्या उनको यह चीज पता नह तर जो थे और points में दोनों को suspend कर दिया गया है यह remove from service भी हो सकते हैं अपना यह दलील दिये हैं पूरा दलील दिये हैं मेरी कोई गलती नहीं थी जो होता है लेकिन जो मौत हुई है उसमें railway की पूरी खिलनिया उड़ाई गई है पूरे देश में यह तार-तार हो गया है कि railway का लगा सकते हो तुम इतना करोड का लोको मोटिव चला रहे हैं उसमें बैक केमरा भी तुम्हारे पास नहीं है जो लगा दो और लोको पाइलट को आपका जो नियम है तीन लोग रहें दो लोग रहें सूपर वीजन रहें उसके साथ-साथ अगर केमरा में भी दिखे मुझे लगता नहीं है इतना डिफिकल्ट है अब रेलवे वाले जो एक्सपर्ट हैं वह ज्यादा बहतर जान सकते हैं कि केमरा इंस्टॉल करने में कितनी तकलीफ हो सकती है या क्या चैलेंजेज है इस घटना से सीख लेते हुए रेलवे को चाहिए कि केमरा इंस्टॉल करें आग लेकिन चुकि मैंने इसके बारे में आपको बताया थो तो मैं अभी बता रहा हूँ कि ये दोनों लोग को दोसी करार दिया गया है सुलेमान और राकेस रोसन टू दोनों को सस्पेंड कर दिया गया है इनके सैल्डी जो है सस्पेंशन के दोरान काफी कम मिलेगी परिवार चलाने के लिए इनको ये भत्ता दिया जाएगा अगर इनकी नोकडी चली जाएगी तो सोचो आगे क्या होगा इस तरह की लापवाही से बचने के लिए अभी अलग-अलग मेजर ले रही है लेकिन रेलेवे कहीं भी ये चीज को चर्चा नहीं की है कि हमारे स्टाप के सॉ लोको पैलेट के जो एलाई हैं उनको भी ये बताया जा रहा है कि तुम्हारा क्या ट्रेनिंग था जो आगे से पीछे लिया क्या मजाग चल रहा है रेलवे इतना वरा सिस्टम है इसमें जो नियम फॉलो किये जाते हैं वो क्यों नहीं फॉलो किये हैं अब आपको बता है कि जान गई है और काफी हला बबाल हुआ है अभी इस पे लोग जो हिंदू-मुस्लिम हिंदू-मुस्लिम कर रहे थे उनको भी ये चीज समझना चाहिए और अपडेट लेना चाहिए कि ये घटना में दोनों लोग को दोसी पाया गया है लोको पाइलट भी जो हिंदू ह है और मुहमद सुलिमान जो मुसल्मान है तो ये काम के दौरान कोई हिंदू-मुसलिम जो लोग करते हैं वो उनका एजेंडा है वो अपना करते हैं लेकिन दोनों लोग इसमें दोसी पाये गये हैं और एक चीज आपको बता दूँ इसमें जो मुआबजा दिया गया है लो जो रेल्वे की तरफ से पहल की गई वो होनी चाहिया और इतनी क्विक की वो मैंने आपको बताने की कोशीज की आपको ये बताने की जरूरत नहीं है कि मैं रेलवे की तरफ दारी कर रहा हूँ, मैंने एक बताया कि उनके परिवार का भरन पोसन हो सके, उसके लिए उनके अनुकंपा के आधार पे उनके भाई को नोकरी दी जा रही है गुरूप सी में, और उसके अलाबा जो छती हुई है उनके परिवार में एक financial support दिया जा रहा है, जो ये पैसे मिले उनके परिवार में, इस दुख की घरी में सहने की थोड़ी छमता हो बाकि आप क्या सोचते हो वीडियो के बारे में, इस action के बारे में, कमेंट करके जरूर बताईएगा मिलते हैं जल्द ही अगली वीडियो में तब तक अपना ख्याल लखिए, अपने परिवार का ख्याल लखिए, वावाई, टेक केर